Hello everyone, NK education channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। शिक्षक नियुक्ति अक्टूबर के तीसरे हफ्ते में तीनों श्रेणियों का एक साथ आएगा रिजल्ट। शिक्षक नियुक्ति का रिजल्ट अक्टूबर मध्य तक आएगा। बीपीएससी अध्यक्ष अतुल प्रसाद ने शुक्रवार को एक्स पर पोस्ट कर कहा कि इस देरी की एक प्रमुख वजह सीटीईटी के रिजल्ट का पेंडिंग होना है, क्योंकि इससे पहले जो हमने वीडियो बनाया था जिसमें रिजल्ट के रिगार्डिंग हमने बताया था कि सितंबर का जो है 18 से 20 के बीच में रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा, लेकिन साथ में उन्होंने ये भी कहा था कि जो सी टेट बी एड जिनका रिजल्ट अभी पेंडिंग है, अगर वो नहीं आता है, क्योंकि उसके आधार पर ही उनका जो इस परीक्षा में नियुक्ति होना या ना होना डिपेंड करता है। जब सी टेट का रिज़ल्ट ही नहीं आया तो बीपीएससी में उनका रिज़ल्ट देना संभव नहीं हो पाएगा, क्योंकि अगर मान लीजिए वन परसेंट अगर वो सी टेट के रिज़ल्ट से रह जाते हैं, यानी उसको क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं और बीपीएससी को क्वालिफाई कर लेते हैं, तो ये बहुत ही असमंजस वाली स्थिति होगी। इसलिए बीपीएससी ने पहले ही क्लियर कर दिया था कि जब तक सी टेट या बी एड का रिज़ल्ट नहीं आएगा, यानी जो अपीयरिंग स्टूडेंट्स हैं जब तक उनका रिज़ल्ट नहीं निकल जाता तब तक बीपीएससी का रिज़ल्ट इस चीज़ पर आश्रित रहेगा। तो यहाँ पर इसी वजह से उन्होंने स्पष्ट भी किया है कि सी टेट के रिज़ल्ट के पेंडिंग होने के कारण इसको आ, लेट किया जा रहा है। साथ ही कई उम्मीदवारों के द्वारा अपनी OMR sheet पर रोल नंबर, सीरीज़ या विषय भरने में गलती होना भी इसकी एक बड़ी वजह है। यानी दो वजह हो गई सामने, सी टेट का और दूसरा जो उन्होंने गलती की है उसका, जिससे ढूंढने और ठीक करने में समय लग रहा है। अतुल प्रसाद ने लिखा है कि कई अभ्यर्थियों ने गलत प्रमाण पत्र भी दिए हैं, जिनके कारण देरी हो रही है। पहले 18 से 20 सितंबर के बीच माध्यमिक और उच्च माध्यमिक का रिजल्ट निकालने और 23 से 25 सितंबर के बीच प्राथमिक शिक्षकों के रिजल्ट के प्रकाशन की चर्चा थी। बाद में 25 सितंबर या उसके बाद माध्यमिक और उच्च माध्यमिक का रिजल्ट निकालने और 28 से 30 सितंबर के बीच प्राथमिक शिक्षकों के रिजल्ट प्रकाशन की बात कही गई। अब जब रिजल्ट प्रकाशन की तिथि को अक्टूबर मध्य तक बढ़ा दिया गया है तो आयोग की एक वरीय अधिकारी के अनुसार तीनों श्रेणियों के शिक्षकों का रिजल्ट एक साथ प्रकाशित होने की संभावना है, यानी कि सभी का रिजल्ट एक साथ निकालने की तैयारी है। अब बीपीएससी ने सड़सठवीं संयुक्त मुख्य प्रतियोगिता परीक्षा का रिजल्ट शुक्रवार को प्रकाशित कर दिया है। इसमें 2014 अभ्यर्थी शामिल हुए थे। इनमें अनारक्षित श्रेणी के आठ सौ अट्ठासी अभ्यर्थी, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के 203, अनुसूचित जाति के 301, अनुसूचित जनजाति के 20 और अत्यंत पिछड़ा वर्ग के तीन सौ बावन और पिछड़ा वर्ग के 277 एवं पिछड़ा वर्ग की महिला कोटि के तिरसठ उम्मीदवार शामिल थे। सफल उम्मीदवारों के साक्षात्कार में 8 या 9 अक्टूबर से होने की संभावना है। आगे देख लेते हैं कि जिनका डॉक्यूमेंट्स में गड़बड़ी हुई थी उनके लिए भी एक सूचना आई हुई है, जो विज्ञापन संख्या आप देख पा रहे होंगे छब्बीस तेईस अध्यापक नियुक्ति प्रतियोगिता परीक्षा। विज्ञापन संख्या छब्बीस दो हज़ार तेईस विद्यालय अध्यापक नियुक्ति प्रतियोगिता परीक्षा वर्ग एक से पाँच में सम्मिलित अभ्यर्थियों के अपलोड किए गए दस्तावेज यदि त्रुटिपूर्ण या अपठनीय हैं तो सही दस्तावेज को पुनः दिनांक 21 नौ 2023 से 25 नौ 2023 तक अपलोड कर सकते हैं। यानी कि जो एक वर्ग एक से पाँच का है उसमें जो डेट दी है वो 21 से 25 सितंबर तक दी है। आप इसको अपलोड कर सकते हैं। इसके लिए बिहार लोक सेवा आयोग की वेबसाइट, ये वेबसाइट है, चाहे तो आप स्क्रीनशॉट ले लें। वैसे तो आपको पता होगा इतने समय से चल रहा है, तो इस वेबसाइट को आप सर्च करते रहें। पर लॉगिन और आईडी एवं पासवर्ड से लॉगिन करने के उपरांत अपने डैशबोर्ड पर जाकर त्रुटि रहित एवं पठनीय प्रति अपलोड कर सकते हैं। अपलोड किए जाने वाले दस्तावेज की छाया प्रति सौ के बी तक का होना चाहिए। यानी जो आप दस्तावेज उस पर डाउनलोड करेंगे छाया प्रति वो सौ के बी तक होनी चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। अपलोड किए जाने वाले दस्तावेज की छाया प्रति राजपत्रित अधिकारी द्वारा हस्ताक्षरित यानी अटेस्टेड होनी चाहिए। साथ ही अपलोड करते समय राजपत्रित पदाधिकारी का नाम, पदनाम, पद स्थापना का स्थान एवं संपर्क संख्या पोर्टल पर अंकित करना सुनिश्चित करें। सही दस्तावेज अपलोड करने का यह अंतिम अवसर होगा, इसके बाद नहीं होगा। यह अभी पंद्रह तारीख को इन्होंने लेटर जारी किया है, एक लेटर और आया है, उसे भी हम आपको दिखा देते हैं और आप इसको देख सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं और स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये है चौबीस आठ दो हज़ार तेईस से छब्बीस आठ दो हज़ार तेईस तक आयोजित प्राथमिक, माध्यमिक और उच्च माध्यमिक विद्यालयों में अध्यापक के पदों पर नियुक्ति हेतु संबंधित विषयों के औपबंधिक उत्तर दिनांक एक नौ दो हज़ार तेईस को आयोग की वेबसाइट पर प्रदर्शित करते हुए दिनांक पाँच नौ दो हज़ार तेईस से दिनांक सात नौ जो दो हज़ार तेईस तक उम्मीदवारों से आपत्ति आमंत्रित किए गए थे। यानी OMR sheet के लिए अगर कोई किसी प्रश्न में उत्तर में त्रुटि है उसके लिए इसका भी वीडियो हमने बनाया हुआ है, आपने बड़ा सराहा उसे। आगे देखते हैं, उन्हें दिनांक आठ नौ दो हज़ार तेईस से दिनांक ग्यारह नौ दो हज़ार तेईस तक आपत्ति आमंत्रित हेतु तिथि विस्तारित की गई थी। तदनुसार उक्त विषयों से संबंधित प्रश्न पुस्तिका श्रृंखला ए बी सी डी एवं प्रश्न पुस्तिका श्रृंखला ई एफ जी और एच के सभी प्रश्नों के द्वितीय औपबंधिक उत्तर सोलह नौ दो हज़ार तेईस से आयोग की वेबसाइट, ये वेबसाइट है, आप देख सकते हैं, उपलब्ध होंगे और ये उपलब्ध भी हो गए हैं। मैंने साइट को खोल के देखा था, आप चाहे स्वयं भी देख लें। इसको आप डालेंगे और इसको सर्च करने के बाद जब आप देखेंगे तो जो न्यू में करके क्लिक हो रहा है वहाँ पर जो सीट है OMR sheet का आंसर की वो डाल दी गई है। यहाँ पर उन्होंने सोलह से बताया था, और ये डेट आ चुकी है तो ये उस पर अपलोड कर दी गई है। उक्त परीक्षा में सम्मिलित मात्र वैसे उम्मीदवार जिनके द्वारा पूर्व में प्रदर्शित औपबंधिक उत्तर पर आपत्ति दर्ज की गई थी, से द्वितीय औपबंधिक उत्तर पर पुनः आपत्ति आमंत्रित किए जाते हैं। द्वितीय औपबंधिक उत्तर पर यदि आपत्ति हो तो वे अपने यूज़र नेम, यानी प्रथम का काम हो चुका, द्वितीय का है, अगर उस पर भी है तो आप अपना यूज़र नेम पासवर्ड से लॉगिन करते हुए डैशबोर्ड पर अठारह नौ से और बीस नौ तक, तो आज अठारह है तो अठारह से और बीस तक आप फिर से आपत्ति प्रमाणिक स्रोत साक्ष्य के साथ अपलोड कर सकते हैं। डैशबोर्ड के माध्यम से द्वितीय औपबंधिक उत्तर पर आपत्ति दर्ज करने हेतु प्रति प्रश्न पाँच सौ रुपये लगेंगे आपके, यानी प्रति प्रश्न जो आपका एक प्रश्न गलत है तो पाँच सौ, दो प्रश्न पर आपको आपत्ति दर्ज करनी है गलत प्रश्न के पर तो एक हज़ार रुपये, इसी तरीके से प्रति प्रश्न है ये। ईमेल अथवा स्पीड पोस्ट के माध्यम से किया गया आपत्ति स्वीकार्य नहीं होगा, यानी आप साइट पर ही जाकर ये काम करेंगे, ईमेल से नहीं करेंगे, नहीं स्पीड पोस्ट से करेंगे। द्वितीय औपबंधिक उत्तर में जिन प्रश्नों पर निर्धारित तिथि तक कोई आपत्ति प्राप्त नहीं होती है उन उत्तरों को निर्विवाद रूप से आदर्श उत्तर माना जाएगा एवं तत्पश्चात इन प्रश्नों पर भविष्य में कोई भी आपत्ति विचारणीय नहीं होगी। तो ये तीन बड़े अपडेट थे जो आज हमने आपके साथ शेयर किए। जैसे ही इसके रिगार्डिंग और भी कोई अपडेट आता है हम आपको वीडियो के माध्यम से तुरंत अवगत कराएंगे। अगर आप चैनल पर, हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करें तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस करिएगा ताकि वीडियो अपलोड होते ही नोटिफिकेशन के माध्यम से आप तक पहुंच जाए, सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। वीडियो को अंत तक देखने के लिए thank you and thanks for watching.